करेंगे के इंद्री की भाचपस सरकार के द्वारा लाइक है कुशी कानूर के खलाफ कॉंग्रेस आज प्रदेश के सभी ब्लॉकों में एक वर्च्वल मीटिंग कर रही है और इसे बाच्छा को कॉंग्रेस किसान सम्मेलन का नाम दिया गया है 36 गर इसे रही है वर्च्वल किसान सम्मेलन में प्रदेश कॉंग्रेस का रियाले राजीव भवन राइपो से ए आए सीसी के 36 गर प्रभारी पियल पुनिया मुक्यमुंती भूपिश बगेल और प्रदेश कॉंग्रेस अध्यक्ष मुहन मरकाम और प्रदेश की तमाम वरिष् और 307 ब्लॉग मुख्यालेयों में एक साथ वर्च्वल किसान सम्मेलन आयोजित किया जा रहा हैं सभी इस्थानों पर अलेजी, स्क्रीन, लाप्टॉप, इंटरनेट के माध्यम से उपस्तित लगभर 30,000 मजदूर, किसानों और आम नागरिकोर कॉंग्रेस जरू को प्रद जो तीन काले कानून किसानों के लिए बनाये हैं, वो किस तरह से किसानों के लिए हानिकारक हैं, किस तरह से किसानों के लिए घातक हैं, उसके बारे में जन जन तक संदेश पहुचना चाहिए, वो पहुचाने का काम करेंगे, और बारती जनता पार्टी की असली पॉल खु नहीं रही तो कॉंगरेस के एस वर्च्वल समयलन को लेकर बीजेपी का क्या कुछ कहना है आईे सुनते हैं नहीं रही तो कॉंगरेस की एक किसान वर्च्वल समयलन आयोजित किया जा रहा है तीस हजार से ज़्यादा लोगों के शामिल होने का जिक्र किया गया है क्या तैयारी और अभी किस तरह का माहौल वहाँ देखने को मिल रहा है बल्कुल किसान समयलन का जो आयोजित है वो आज किया जा रहा है यह आयोजन वर्चुल माध्यम से होगी ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों को इस माध्यम से जोड़ा जा सके बतादे कि इस माध्यम से जो है 30,000 की सान इस माध्यम से जुड़ेंगे और साथ ही इसमें प्रदेश प्रभारी प्य एल पुनिया, मुख्यमिंत्री भुपेश, बगेल प्रदेश अदेख्ष मोहन बरकाम जो है वो सहोधित करेंगे और क्रिशी कानून को लेकर अने राजों में विरोध के साथ यह 36 गर्म में विरोध का सिलसला लगातार जा रही है कॉंग्रेस चरणबर्द तरीके से विरोध कर रही है इसी विरोध के सिलसले में जो है विरोध है वो शुरू किया जा रहा है अब जो है सोशल मीडिया के माद्यम से इंटरनेट के माद्यम से किसानर को यह बात पहुचाया जाएगा की खृषी बिल डू बना है जो क्रिशी कानून नया बना है वो किस तरीके से यहाँ पर किसानों को नुक्सान पहुंचाएगा, किस तरह से किसानों के लिए हानी का रखे और इस कानून के माद्यम से क्या कुछ प्रावधान है, वो सभी बाते किसानों को बताई जाएगी सामने हैं जो कई फैसले हैं जो नजीर भी पेश कर किये हैं जिससे केंदर सरकार के द्वारा जो कृशी कानून लाया गया है उसके खिलाफ ये पूरा प्रदेशन किया जा रहा है दो दिन पहले भूपिश कैबिनेट की बैठक होती है उससे कैबिनेट में एक बड़ा फैसले लिया जाता है कि प्रदेश का क्रिशी कानून अलग से बनेगा उसको लेके हमारी बाचीत भी क्रिशी मंत्री रविंद चौबे से भी होती है तो क्या वाकई में जिस तरह से जो नजीर पेश करने की कोशिश है छतिसगर और छतिसगर सरकार के द्वारा की जारी है क्या लो जासे जब उपेश सरकार किसान हीत ऐसी फैसले ले रही है और लगाता किसानों की हित नहीं फैसले ले रही है केंद्रे सरकार के द्वारा क्रिशी कानून है उसे चतिसगर में लागोग नहीं किये जाने की भी कावायाद शुरू हो गई है और अब चतिसगर में नया किसान क्रिशी कानून जो है वो बनाने की जो चर्चाए है वो भी तेज हो गई है जिसके लिए विधान सभा का विशेश सत्र भी बुलाया जा सकता है और क्रिशी कानून है उसे भी नया रूप दिया जा सकता है चत्तिस गण में नया क्रिशी कानून बनाया जाएगा जिसे ले करक प्रदेश सरकार जो विरोध किया था उन्होंने उसके साथ ही उन्होंने राजजेपल को ग्यापन भी सौपा था रास्ट्रपती के नाम तो तमाम जो बाते हैं वो भी सामने आ रही है और ये इसी वज़ा से यहां पर लगाता है जिबलकुल बीजेपी भी लगातार इस पर विरोध कर रही है और बीजेपी को कहना है कि प्रदेश की जो कॉंग्रेस सरकार है वो लगातार जनता की भी पर भ्रह्म फैल आने का काम कर रही है क्रिशी कानून का ऐसा कोई एक लाइन बता दे जिसमें ये लिखा हो कि वो किसान के विरोधी है कॉंग्रेसी आरोप लगाती है कि MSP खत्म हो जाएगा न्यूंतम समर्थन बुल्य खत्म हो जाएगा ऐसा कुछ भी नहीं होगा मंडिया खत्म हो जाएगी ऐसा कॉंग्रेस के द्वारा आरोप लगाया जाता है जिसे बीजेपी सीरे से खारिच करते हुए कहती है कि ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है किसानों को भी चौलियों से बचाने के लिए क्रिशी कानून लागू किया गया है और इसमें कॉंग्रेस पूरे देश भर में धरना प्रदर्शन करके ब्रहम फैला रही है सब ब्रहम की स्थिति बिल्कुल भी नहीं है किसानों के ही तैशी है मोधी सरकार इसलिए ये कानून जो है वो लागू किया गया इस तमाम बाते जो है जो है जो चट्रिस गड़ की बिजेपी करती आ रही है और प्रदेश सरकार के द्वारा जो दूना दिया जाए सुपिया की पिजिसी चेफ मोहन मरकाम और प्रदेश परभारी पील पुनिय और साथ ही प्रदेश के मुख्या भूपेश बगहेल भी संबोधित करने वाले कितना वक्त पताया जाता कितनी देर में इनका संबोधन होगा थोड़ी दर में इनका संबोधन जो है वो शुरू हो जाएगा और संबोधन में किसानों को ले करने करेंगे और क्रिशी कानून के बारे में जो इसे भी किसाने के दौरा धीकर भूपेश सरकार अपनी बात पहुचाएगा और उनसे ये कहा जाएगा कि किस तरीके से ये कानून जाए वो उनके लिए नुकसान बाया किया और किस तरह से इन कानून में ज़र शंचोलन किया गया है किस तरह से ये कानून बनाए ये तमान बाते जो है मुख्यमंतरी भूपेश बग्यल के द्वारा की जाएगी इसके सा सरकार साधरी की कोशिश कर रही है, प्रदेश को सरकार साधरी की कोशिश कर रही है, यह भी आने वाले सब पता चल जाएगा, बहरालब तक की जानकारी के लिए आपको बहुत शुक्रिया.